हेलो दोस्तों नमस्कार जैमाता दे मारे यूटूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार दिक स्वाकता बहुत बहुत अभी नंदन और मैं आज शुगर वाले भाई पैनों के लिए बहुत ही जबर्दस्त रेशिपी लेकर रही हूँ शुगर वालों के लिए मूली के पत्तों की चटपटी भाजी कैसे बनाई जी हाँ दोस्तों हम सभी मूली के पत्तों को घास्पूस समझ कर फैक देते हैं जबकि मूली के पत्तों में अनेकों पोसक तत्तों मोजूद होते हैं आप कभी भी मूली के पत्तों को बेकार समझ कर ने फैकी क्योंकि मूली के पत्तों की चटपटी भाजी बनती है जो शुगर वालों के लिए बहुत ही फैदी मन्द होती है आज मैं शुगर वालों के लिए मूली के पत्तों की भाजी बनाऊंगी जो बहुती स्वादिष्ट और चटपटी बनती है उससे पहले तमाम शुगर वाभी पी वाले भाई बैनों से विंती करती हूँ कि सर्दी का मोसमें अलस्षे बिल्कुल ने करें दोनों समय सेर जरूर करें 45 मिंट सुबह पैंता लिश मिंट शैंपू और साथ ही अपने खान पान का विशे इस्थियान रखें आई ये बनाते हैं शुगर वालों के लिए मूली के पत्तों की स्वादिष्ट भाजी जो खाने में चटपटी होती है और अनेक पोसक ततों से भरपूर होती है यह देखें मूली के पत्ते यह पांच मूली के पत्ते मैंने सबसे पहले धोया इनको दोने के बाद इनको बारी काटने यह मैंने बारी काटके रखें ऐसी बारी काटना इनको यह देखिए बिल्कुल बारीक बारीक पाच मूली के पत्ते मैंने काट कर रखे हैं अब हम एक मूली लेंगे यह देखिए मूली एक ही लेनी है इसको हम छील लेंगे इसको फैले दोएंगे दोने के बाद शीलना है अब इसको इधर से काट देंगे अब इसको भी हम बारीक बारीक काट लेंगे अब सबसे पहले हम गया सोन करेंगे इस पर एक बरतन रखेंगे इसमें थोड़ा पान रखेंगे देखिए हमने बिल्कुल थोड़ा पान रखा है अब हम डालेंगे इसमें मुली के पत्ते और यह हमने एक मुली काट कर रखें इसमें डाल देते हैं अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सेंधा नमक अब इसको उबाल लेंगे अब इसमें ब्रफेंगे तक इसको उबालेंगे अब यह देखिए पाना सात मिन्ट के बाद हमारी मुली के पत्ते अच्छी से उबल चुके है अब हम इसे उतार लेंगे और गैस पर कड़ाई रख देंगे अब हम डालेंगे कड़ाई में सरसु का तील अब इसको ग्रम होने देते हैं जैसे हमारे तेल ग्रम होता है उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे और इसके लिए हमें क्या कैसा मगरी चाहिए जान लेते हैं अब हम डालेंगे इसमें एक चुटकी देखें आदा चोड़ा चम्माच साब बुद जीरा और ये देखें चार पांच कली लैसुन की जो हमने शील कर बारी काटके रखी है एक चोटी प्याज दो हरी मिच ये भी हम इसमें डाल देंगे अब इसको ऐसे चलाते रहना है अब हलका ब्राउन करना है ज्यादा खाला नी करना जब दा कमारा चोपते या रहता है हमारी मूली भी ठंडी हो चुकिया अब हम इसमें देखें पड़ा हर्दी पोडर डालेंगे पड़ा मिर्ची पोल्डर डालेंगे मिर्ची पोल्डर कम डालना है तो ये स्तेन था नमक ये भी कम ही डालेंगे अपने स्वाद के साथ से डालेंगे हमने पहले उबालते हमें इसमें नमक डाला था इसलिए कम डालेंगे अब हम इसको मिक्स करतेंगे ये देखें आतके साथ को मिक्स करतेंगे अब देखिए हमारा चमुक भी अच्छे से अब जोगा अब डालेंगे हरी मिर्श के लिए जोने बारी पार्ट के रखेंगे जोने बारी पार्ट के रखेंगे अब इसको अच्छे से बून लेंगे और इसके पत्ते ये जो मूली के पत्ते हैं इनको बिल्कुल थोड़े पानी में बालना है हमने कम पानी डालना है क्योंकि पानी निकालना नहीं है स्वादि है स्वाधियुगे तो आर बने जम्में बहुती क्यों बने जल्ली बन जाती बोती स्वाधियुगे शल्योंति चट्ड़टी अब प्रोस्ते यह देखिये हमारे शुगर वाले पाई पहनों के लिए मूली के पतो की स्वाधिष्ट भाजी बिल्कुल तैया वा है जो बहुत ही च्टपटी होती है और बहुत ही फैदेमन्द होती है और मूली के पतो को गासपों समझ कर नह पहनches एक बार यह सबजी जरूर ट्राई करें और धन्यवाद दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयो लाइक सेर जरूर करें और हमारे चेनल पर बने रहें जैमाता दोस्तों